धान की खेती पूरी दुनिया में बड़े पैमाने पर की जाती है और ये पूरे विश्व में पैदा होने वाली प्रम्रुक फसलों में से एक है भोजन की रूप में सबसे जादा इस्तिमाल होने वाला चावल इसी फसल से मिलता है देश भर में मानसून के दाखिल होने के साथ ही देश के कई हिस्सों में धान की रूपाई यानि पैडी फार्मिंग शुरू हो गई है आमतोर पर धान की खेती के लिए किसान जून महिने से रूपाई शुरू कर देते हैं धान की रूपाई मुक्तलिफ जग़ों से होती है आज हम आपको ले चलते हैं कश्मीर आईए जानते हैं मोहमत शफी से कि कश्मीर में पैडी फार्मिंग कैसे की जाती है दान का प्रासेस है यहां कश्मीर में जो चल रहा है जो मैंने भी देखा है अपने जो हमारे फुरूख थे उनसे मेंने देखा है झाल हम आप्रील में इस दान को फार्मिंग में लगा देखा है पैरू अगर ड्रम हूगा जातो पेले बर्तन थे तो मिट्र के बाताँ हुआ करते थे, इन मिट्र के बतन में वो अश्याली उबरते थे और 5-6 साथ दिन तक वो इस पानी में रखते थे, यह तो 11 अपर्ज से हम इसका प्रोसेश जो है ना शुरू करते थे और उपान्स चेफ दिन उसमें रखते हैं पाँर जिन और निए निकलते ऊपनी निकलते ॉर बिर्ग कर उनको ठोड़ा बुट बोहरीや मीन जो छोड़को बोहरी आचे वर मरते हैं और आपने जो गाओ खानी होते हैं सर गाओ खानी में रखते हैं वहाँ पर इंकर ज्यादा again, भूटा है इस स सő पर उर कियद रखाल ऒखा बेशित दो यह अज में हमने कर द्वाँ यह वार किता है है जिसको कहते हैं वह तो तर चाहा, जराय दो महीड है, दो महीड जिरम सकतों दो कि अको बहुती सोर्य हैं निहे हम कंआग qui सबुस्त करेंने इसको ऑफ में 20 गया 16-25 जून तके तैरा होते हैं और 40 दिन वहाँ परiceकर जिसदेते हम इसको परते हो आज आपन रहे के लिड़ीन हैं इसलिग कि रहे नही अपनी खुश्बू और स्वात के लिए कश्मीर का चावल मश्हूर है कश्मीर में इन दिनों मौसम धान की फसल के लिए अच्छा है इस पीच महिला पुरुष दोनों ही धान की पौद रोपने के लिए खेतों में काम कर रहे है पिछले साल में यहाँ में नहीं हुआ हो रहा था और यह जो हमारे मूदी जी के सरकार आई है यहाँ पर साल बेमिसाल है वजे वाकिन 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 वेमिसाल है इसम्में जो बीच आ अगए है तो अच्तु बीच झारहे है मक्या एर जिदान का बीच दिया खोड़ेए जो भी भीिस भीच के में डाई पटाश और यूरिया हम इसमें डालते हैं तो इंशालला आज के हम इस दोर में कैसे पिछले नव साल में के अगर हम बात करेंगे तो अच्छी तरह से जो पूरा डिपार्टमेंट इसका एगरी कल्चर हो हाटी कल्चर हो हमें सपोर करते हैं और अश्चा-श्चे बीच की मदद करते हैं जो है आपके आसपास आपके शहर का खास वो दिखाएगा आपको डिएदेन 24 आपका अपना डिजिटल न्यूस डेट वर्क तो फिर कीजिए लाइक सब्सक्राइब और फॉलो